मनुष्यता के इतिहास में जिन प्रश्नों पर सबसे अधिक चिंतन हुआ है, उनमें से एक ये है, प्रेम क्या है? और तमाम प्रश्नों की तरह इसका भी एक सही जवाब आज तक नहीं मिल पाया। जिस तरह दो लोगों के फिंगरप्रिंट्स एक जैसे नहीं हो सकते, उसी तरह दो लोगों की प्रेम की समझ और उसकी परिभाषा एक जैसी नहीं हो सकती। इस संसार में जितने लोग हैं, प्रेम को पाने और प्रेम को समझने के उतने तरीके हो सकते हैं। इसके बावजूद प्रेम की कोई एक मान्य परिभाषा नहीं हो सकती। जिस चीज़ को मैं प्रेम मानूंगा, कोई दूसरा व्यक्ति उसे वासना कहने लगेगा, कोई तीसरा व्यक्ति उसे लालच कहने लगेगा। प्रेम की सबकी परिभाषाएं अलग-अलग हो जाती हैं। जब कोई ये कहता है कि प्यार वो अनुभूति है जो मुझे अकेला होने से बचाती है, या मेरे चेहरे पे मुस्कान ला देती है, या ज़िंदगी की झुलसा देने वाली आग के बीच मेरी आत्मा पे पानी की शीतल बूंदें बरसाती है, तब भी हम प्यार की परिभाषा नहीं कर पाते। हम प्यार के उपयोग के बारे में चर्चा कर रहे होते हैं। और मात्र प्यार ही नहीं, प्यार से जुड़ी तमाम कलाओं की परिभाषा लगभग असंभव है। हम क्या करते हैं, हम उपयोग को परिभाषा समझने की भूल करने लग जाते हैं। उसके बाद भी मन में एक सवाल तो ज़रूर आता है कि आखिर हम प्रेम करते ही क्यों हैं, या जैसा कि कहा जाता है, करते नहीं हैं, हो जाता है। तो प्यार क्या है? कोई क्रिया है, कोई विचार है, कोई मानसिक स्थिति है, या हमारी यौन इच्छाओं को छिपाने के लिए पहना गया एक मुखौटा है? क्या हमारी दुनिया को प्यार की ज़रूरत है? क्या हमें सच में पार्क में बैठने वाले, गाना गाने वाले, आंखों ही आंखों में बातें करने वाले, इस टाइप के उस रोमांटिक प्यार की ज़रूरत क्या सच में है हमें? इनका जवाब न तो विज्ञान के पास है, न ही मनोविज्ञान के पास। सबके पास अपनी अपनी थ्योरी है, लेकिन किसी भी थ्योरी को संपूर्ण नहीं माना जा सकता। बुद्ध कहते थे, प्यार वो सबसे बड़ा तोहफा है जो हम किसी को दे सकते हैं। और इसी बात को आगे बढ़ाते हुए प्लेटो कहता था, प्यार ही वो चीज़ है जो हमें संपूर्ण बनाती है, वरना हम तो संसार में अधूरे ही आए और अधूरे ही रहते हैं।
एक पुरानी कहानी है, यूनानी कहानी, कि इंसान के पास पहले चार हाथ थे, चार पैर थे और दो चेहरे थे। वो घमंड में इतराता हुआ यहाँ से वहाँ घूमता रहता था। एक दिन उसने देवताओं का अपमान कर दिया। इससे देवताओं के राजा जियस को गुस्सा आ गया और उसने इंसान को दो हिस्सों में बांट दिया, तलवार चला करके। दो हाथ, दो पैर और एक चेहरे वाले दो हिस्से। उसके बाद से इंसान अधूरा है और पूरा होने के लिए इस धरती पर अपने दूसरे हिस्से को खोजता रहता है। इसीलिए प्यार दरअसल एक प्रतीक्षा है, अपनी आत्मा के दूसरे टुकड़े को खोज कर पा लेने की प्रतीक्षा है। अगर यही बात है तो प्रतीक्षा पूरी होने के बाद प्यार को समाप्त हो जाना चाहिए। या कई बार इंसान एक से ज़्यादा प्रेमियों के साथ खुद को संपूर्ण महसूस करता है। एक प्रचलित मान्यता ये है कि प्यार तो एक ही बार होता है और सिर्फ एक ही से होता है। ज़्यादा लोगों से हो तो वो प्यार नहीं है, वो वासना है। लेकिन ये बात भी पूरी तरह गले से नीचे नहीं उतरती, क्योंकि प्यार इन सब के अलावा एक प्यास भी है, प्यार एक नशा भी है। और एक बार पानी पी लेने से ज़िंदगी भर की प्यास मिट नहीं जाती। कुछ लोगों का मानना है कि प्यार नदी की धारा की तरह है जो हर पल नया होता रहता है। आप चाहें तो एक ही व्यक्ति से हज़ार बार प्रेम कर सकते हैं और चाहें तो हज़ार लोगों से अलग-अलग तरीके का प्यार कर सकते हैं। कुछ लोग खुश होने के लिए प्यार करते हैं तो कुछ लोग प्यार करने के बाद सामने वाले में इतनी खामियां खोजने लगते हैं कि चारों ओर बस दुख ही दुख पसर जाता है। जर्मन दार्शनिक शोपेनहावर कहता था कि लोग इस गफलत में प्रेम करते हैं कि उनका प्रेमी उन्हें खुशी देगा, जबकि इसी के साथ वो साफ-साफ ये भी कहता था कि हमें कभी भी दूसरे लोग खुशी नहीं दे सकते, सिर्फ हम ही खुद को खुश कर सकते हैं। दरअसल ये सब सोचना ही ना समस्या की असल जड़ है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर चिंतन मनन करने से कहीं ज़्यादा ज़रूरी है उनको जीना। प्यार भी बिल्कुल ऐसी ही चीज़ है। प्यार पे दस किताबें पढ़ने से कहीं अधिक सुंदर है प्यार के दस मिनटों को जीना। जैसे शक्कर का स्वाद आप किसी को नहीं बता सकते, उसे खुद अनुभव करना होता है, उसी तरह प्यार भी है। वो नमकीन है या मीठा, ये जानने के लिए खुद प्रेम करना पड़ता है। ये आग का दरिया है या बर्फ का पहाड़ है, बिना खुद प्रेम किए इसे नहीं जाना जा सकता।
यहीं पे बुद्ध की बात एक बार फिर याद आती है कि हम दरअसल अपने ही एक प्रतिबिंब से प्रेम करते हैं। इस तरह कहा जा सकता है कि इंसान जैसा होगा उसका ईश्वर भी वैसा होगा और फिर उसका प्यार भी वैसा ही होगा। तो कैसा लगा आज का ये एपिसोड कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। प्यार के बारे में आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या अनुभूतियां हैं, मन में कुछ आए तो ज़रूर लिखिएगा। अगर इन सारी बातों के आसपास कोई शायरी, कोई कविता, कोई शेर अगर सूझे तो वो भी ज़रूर लिखिएगा, पढ़ने में मज़ा आएगा। और हाँ, अगर मेरे वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं तो आप ऑलरेडी जानते हैं कि आपको क्या करना है। बिल्कुल, चाहे ज्वाइन का बटन हो, चाहे buy me a coffee dot com. Description box को देखना मत भूलिएगा, उसमें तमाम ऑप्शंस, तमाम लिंक्स दिए हुए हैं, एक बार विजिट कीजिएगा। मिलूंगा अगले एपिसोड में, तब तक आमो।